Pawankumari Ka Pehla Saanp, Krishna Baldev Vaid. सुबह की पहली अंगड़ाई ने उसका सारा बदन निखार दिया। उसकी आंखें खिल उठीं, होंठ खुल गए, हाथ पर तौलते हुए दो परिंदों में बदल गए, वक्ष खमीर की तरह उठता हुआ दिखाई दिया, टांगें दो सुडौल टहनियों की तरह, मानो वो एक मासूम कुंवारी हो जिसके तन मन पर अभी तक कोई खराश न आई हो। अपनी देह को नए दिन के गुनगुने उजियारे के हवाले करते हुए उसने कल्पना की कि वो एक पगली पहाड़ी पगडंडी थी, नजर की हद तक किसी सफेद हैरानी की तरह टिकी एक अचल पहाड़ी चोटी, उसी चोटी के कदमों से लिपटी हुई एक बल खाती सी हरी क्यारी थी। उसे महसूस हुआ मानो वो अपने अंग अंग को किसी तस्वीर में उतार रही हो। बाहर हवा का समंदर किसी जवान पागल की तरह बहक रहा था, पेड़ों और पहाड़ों की बलाएं ले रहा था, आकाश के कूजे को सीधा कर दिखाने में मस्त था। कुछ परिंदे कटी हुई पतंगों की तरह उड़ते झूलते इधर उधर अपनी बोलियों के रंगीन बीज बिखेर रहे थे। कुछ शरारती बच्चों की तरह पेड़ों पर चढ़े उन्हें अपनी चहचहाटों से चुन रहे थे। धूप अपनी कच्ची आंच के रूमाल चारों तरफ बिछा रही थी। खामोशी सुबह के सारे सुहाने शोर से खफा होने का बहाना करती हुई किसी बिल्ली या भालू की तरह एक तरफ जा बैठी थी। बेचारा आकाश सारी हलचल को काबू में रखने की कोशिश में नीला पीला हुआ जा रहा था। उसे महसूस हुआ मानो वो अपनी तस्वीर को किसी विशाल हवा घर में सजा रही हो। बिस्तर छोड़ने से पहले उसने पास बिछे अपने पति के बेखबर बदन को आंख भरकर देख लिया, जैसे वो खुद किसी लंबी यात्रा के लिए निकल रही हो। पति के बदन पर अभी तक बीती रात की बेहोशियों का राज था। उसने कल्पना की कि वो किसी सोए हुए फितने को निहार रही थी। उसके होठों में उन्माद रच गया और उसकी आंखें मुंदने लगी। इस फितने को कुछ देर यहीं सोया रहने दूं, वरना ये सुबह फिर रात में बदल जाएगी। आज बाहर की बहार में अकेली ही मचलूंगी। बिस्तर में पड़े इस बेहोश सैलाब से अलग और आजाद रहकर कुछ देर के लिए। वो मुस्कुराती हुई केबिन से बाहर निकल आई, तेजी से, मानो उसे खतरा हो कि जरा सी भी देरी हुई तो उसकी दिशा बदल जाएगी। हवा और हरियाली के पहले स्पर्श से उसका सारा शरीर सनसना उठा। नंगे पांव चलती थरथराती वो उस चट्टान तक पहुंची जहां से उसे ऊपर और नीचे के नजारे एक साथ दिखाई दे जाते थे, जिस पर वो पहले भी एक दो बार पसर चुकी थी, जिसे वो अपना पत्थर का बिछौना कहती थी।
कभी कभी मन ही मन। आसपास हवा और आकाश और पेड़ों और परिंदों और पहाड़ों के सिवा कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं। अगर कोई कहीं छिपा बैठा मुझे देख रहा है तो देखता रहे। अगर वो निकलकर मेरे सामने आ खड़ा होगा तो भी मैं इसी तरह यहीं पड़ी रहूँगी, प्रस्तुत। जो और जितना देखना चाहते हो देख लो। मुझे तुम में और इन पेड़ों में और पहाड़ों में और परिंदों में कोई अंतर नज़र नहीं आ रहा। मुझे अपने शरीर और तुम्हारे शरीर में कोई दूरी नहीं दिखाई दे रही। इस क्षण मेरा जिस्म सिर्फ़ मेरा नहीं, मैं इस खुली हवा में इसे उड़ा देने के लिए तैयार हूँ। अगर तुम मेरी उड़ान में शरीक होना चाहते हो तो मुझे कोई हिचक नहीं। अगर तुम अलग खड़े रहकर मेरी उड़ान को देखना भर चाहते हो तो भी मुझे कोई आपत्ति नहीं। मैं इस क्षण पूरी तरह प्रस्तुत हूँ, सारे संकोचों और सीमाओं से मुक्त। उसने अपनी आँखें बंद कर लीं। उसके नीचे धूप की पतली सी दरी बिछी थी। ऊपर धूप की ही एक पारदर्शी सी चादर। कुछ ही देर में वो उस चट्टान में घुल पिघल कर एक अजीबो गरीब परिंदे में बदल गई। उसके सारे ख्याल और खतरे खामोश हो गए। उड़ते उड़ते वो किसी और ही आलम में पहुँच गई, जहाँ से उसे नीचे की दुनिया एक नुक्ते सी नज़र आने लगी। न जाने कितनी देर बाद जब वो आकाश की सैर के बाद दोबारा धरती पर उतरी तो बेगानी दीवानी सी आकाश की तरफ़ हसरत से देखती हुई, धरती की तरफ़ हैरत से, जैसे कोई एक उम्र किसी दूसरे देश में गुजार कर गया बीता सा अपने देश को लौट आया हो। धूप अब कुछ ज़्यादा करारी हो गई थी और हवा कुछ कम पागल। पहाड़ और पेड़ गुमसुम से खड़े थे। परिंदों की पुकार में कुछ ठहराव सा आ गया था। करवट बदलकर उसने केबिन पर एक नज़र डाली। अगर यहीं हमारा घर होता और यहीं कहीं हमारा काम होता तो शायद हर सुबह की शुरुआत इसी तरह होती। हर रात का अंत ऐसी ही सुबह पर होता। तब शायद महसूस ही न होता कि हमारी शादी हो चुकी है। तब हमारी शादी हमेशा जवान रहती। मेरा सिर फिर गया है, फिरा रहे। वो अभी तक बिस्तर में ही बेहोश बिछा पड़ा होगा। पड़ा रहे। अगर वो पूछेगा कि मैं इतनी देर अकेली क्या करती रही तो मैं उसे कुछ बता नहीं सकूँगी और मैं बताना भी नहीं चाहूँगी। लेकिन वो पूछेगा नहीं, न पूछे, न ही पूछे। शादी से पहले भी वो ऐसी बातें कम ही पूछता था। मुझे उसके सवाल पसंद नहीं आते थे और उसे मेरे जवाब। सवाल जवाब क्या ज़रूरी हैं? अगर इसी तरह वहाँ नीचे भी चल सके तो शायद ज़रूरी न रहे, लेकिन नीचे उतरते ही सारा समा बदल जाएगा। सवाल जवाब ज़रूरी हो जाएँगे। इसीलिए तो चाहती हूँ कि नीचे उतरना ही न पड़े। उसके मन में ऐसा कोई अरमान नहीं उठता होगा। वो ऊपर आया ही इसलिए है ताकि नीचे के लिए ताजा दम हो जाए, और शायद इसलिए भी कि कुछ दिनों के लिए हर साल ऊपर कहीं आना जाना उसके हलके के लोगों के लिए ज़रूरी है। नीचे जाते ही वो फिर नीचे का होकर रह जाएगा।
उसके बारे में मेरी सोच इतनी बेलिहाज नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये सब स्वीकार कर लेने में खुद उसे कोई संकोच नहीं होगा। कभी कभी वो मेरे सामने यूं नंगा हो जाता है जैसे उसके मन में जरा भी संदेह न हो कि मुझे बुरा लगेगा। ये उसका भोलापन है या बेवकूफी या फिर अहंकार। अगर उसे अपनी उड़ान के बारे में बताऊंगी तो वो पुचकार कर कह देगा, मेरी जान, ये शायरी किसी सहेली को ही सुनाना, अपन तो प्रैक्टिकल आदमी है, जैसा कि शादी से पहले ही तुम्हें साफ साफ बता दिया था। बता दिया था या नहीं? उसकी हर बात कोरी और दो टूक होती है, खास तौर पर दिन के दौरान। रात को तो कभी कभी वो भी रंगीन हो जाता है, जैसे कि कल रात। दिन में उसे रात के बहकावों पर शर्म आती होगी। कहीं इस शर्म के मारे ही तो नहीं पड़ा हुआ वहां, चुप मारकर। हम्म, पड़ा रहे, पड़ा ही रहे कुछ देर। उसने करवट बदल ली। अब उसकी नजर ऊंट की शक्ल के एक पहाड़ पर जा टिकी, जिसके कोहान पर मोमबत्तियों से पेड़ों की एक कतार खड़ी थी, जिसकी पूंछ कटी हुई थी और गर्दन एक तरफ गिरी पड़ी थी। उस पहाड़ से परे एक और पहाड़ था और उससे भी परे एक और। सबसे दूर वाले का सिर सफेद था। वो उन तीनों में सबसे ज्यादा पुराना होगा। शाम को थोड़ी देर के लिए उसका सिर लाल हो जाता होगा। नहीं, लाल नहीं, नारंगी। किसी दिन शाम को अकेली हुई तो देखूंगी, शायद उस तरफ कुछ दूर तक सैर भी कराऊं। उसे नहीं बताऊंगी, वो अकेली जाने नहीं देगा, और अगर उसे साथ ले जाऊंगी तो उसकी बातें सुननी पड़ेंगी। वो ज्यादा देर तक खामोश नहीं रह सकता। अगर वो साथ हो तो मेरे अपने बेसिर पैर के ख्याल भीतर ही दबे पड़े रहते हैं। शायद मुझे अपने सोचने के ढंग भी बदल देने पड़ेंगे, अपनी पोशाक की तरह। शादी के बाद शादी से पहले के ख्याल शोभा नहीं देते, लेकिन शादी से पहले भी तो मुझे अपने बेसिर पैर के ख्याल दबाकर रखने पड़ते थे, माता पिता और भाइयों के डर से, जो मुझसे प्यार ही नहीं करते थे, मुझ पर पहरा भी देते थे, खास तौर पर माँ और भाई। माँ कभी कभी घर में अकेली होने ही नहीं देती थी और भाई बाहर निकलने नहीं देते थे। उस कड़ी निगरानी के बावजूद मैंने उससे दोस्ती कर ली। बरसों तक मुझे अपनी दिलेरी पर गर्व रहेगा। अगर उन लोगों की निगरानी इतनी कड़ी न होती तो शायद ये दोस्ती इतनी जल्दी शादी में न बदल पाती। उसने फिर करवट बदल ली। अब वो चित्त पड़ी थी। उसकी टांगें खुली पुरकार की तरह फैली हुई थीं। हवा उसे अपने अंदर जाती हुई महसूस हुई तो उसने टांगों को जोड़ लिया। शादी से पहले उसकी मां उसे हिदायत देती रहती थी, बेटी टांगें जोड़ के सोया कर। अब शायद वो मुझे यही हिदायत दिया करेगा। उसने टांगें फिर खोल दी।
अगर वो मेरे साथ ही उठ गया होता तो मैं भी अभी तक बिस्तर में ही पड़ी होती। उस स्थिति का अपना सुख होता, लेकिन तब मैंने आकाश की सैर न की होती, न ही उन पहाड़ों को देखा होता, न ही उस ऊंचाई से ज़मीन के नुक्ते को, न ही उस परिंदे में बदल जाने की कल्पना की होती, न ही हवा को अपने अंदर जाते महसूस किया होता, न ही उसके बारे में ये सब कुछ इतनी सफ़ाई से सोचा होता। अगर उस सैर के दौरान मैंने उसे देख लिया होता तो मेरी उड़ान टूट गई होती और मैं इस वक्त केबिन में घुसी कुछ चीज़ें इधर उधर रख रही होती या बिस्तर ठीक कर रही होती, चाय बना रही होती, उसे चूम कर अपना चाव दिखा रही होती। अगर वो इस चट्टान पर मेरे साथ होता तो मैं इस तरह चित्त न लेटी होती। वो यहाँ नहीं है, इसलिए मैं यहाँ हूँ। वो यहाँ नहीं था, इसलिए मैं यहाँ नहीं थी। अगर वो इसी क्षण मेरे सामने आ खड़ा हो तो मेरी टांगें अपने आप जुड़ जाएँगी और शायद मैं उससे अपनी बेपर्दगी की मुआफी सी मांग लूँगी, मुस्कुराकर, या उसके लिए इस चट्टान पर जगह बनाकर, या उससे इतनी देर तक सोया रहने की शिकायत करके, या इस सुबह के जादू को बढ़ा चढ़ाकर। और वो वो शायद कुछ नहीं कहेगा, लेकिन उसकी सोच संकोच का मैल उसके चेहरे पर बिखरता नज़र आ जाएगा और मुझे महसूस होगा कि उसने वो सब कुछ कह दिया है जो उसने सोचा भी नहीं और शायद वो सोच भी नहीं सकता। उसने अपनी आँखें बंद कर ली और अपने पति को अपने सामने खड़ा देखा। रेशमी गाउन में, रेशमी मुस्कुराहटों में, और वो चौंक गई, क्योंकि उस रेशम में लिपटा हुआ उसका आक्रोश उसे साफ़ दिखाई दे गया। इस मर्द को इस नज़र से मैंने पहले कभी क्यों नहीं देखा? उसे महसूस हुआ जैसे पिछली रात उसने किसी अजनबी जिस्म के साथ ही गुजार दी थी और सुबह की साफ़ सुथरी रोशनी में वो उस अजनबी का सामना करने से कतरा रही थी। उसने आँखें खोल दी। ऊपर के अथाह बेगानेपन में उसे एक जंगली कौआ एक काले दाग की तरह फैला उड़ता दिखाई दिया। उसका मन हुआ कि वो कौआ हवा में गोता लगाकर उसका मांस नोच ले जाए। उसने अपने सीने में एक सुर्ख घाव की कल्पना की और हड़बड़ाकर उठ गई। गोया वो घाव उस कौए और उसके पति ने एक साथ देख लिया हो। उसने अपनी बाहों को घुटनों के गिर्द लपेट लिया और ठोडी को बाहों पर टिका दिया, जैसे किसी कलाकार के लिए किसी शोकग्रस्त नग्न मॉडल का पोज बना लिया हो। वो अगर आज दिन भर भी बिस्तर में बेहोश पड़ा रहे तो शायद दिन भर मैं यहीं इसी चट्टान पर बैठी लेटी रहूँ। आकाश की सैर तो खैर अब दोबारा नहीं हो सकेगी, लेकिन शायद कुछ और दिखाई दे जाए। उसकी नज़रें एक ढलान पर से फिसलती फिसलती एक छोटे से मकान की छत पर जा गिरी। वो मकान शायद खाली हो। किसी सुबह लुढ़कती लुढ़कती वहाँ तक घूम आऊँगी। उसे बताए बगैर नंगे पाँव, नंगे बदन, मकान शायद खाली और बंद होगा।
पहाड़ी ढलानों से चिपके और चोटियों पर टिके दूसरे कई मकानों की तरह, शादी से पहले के मेरे तनमन की तरह। तो क्या अब मेरा तनमन खुल गया है, आबाद हो गया है? तो फिर शिकायत किस बात की है? और ये शिकायत कौन कर रहा है? सोचने को शिकायत का नाम क्यों दूं? सोचने से ही दबे हुए असंतोष शिकायतों में बदल जाते हैं। खैर, वो मकान अगर बंद हुआ तो भी उसकी खिड़कियों के कई शीशे जरूर टूटे होंगे। किसी शिगाफ में से अंदर फिसलते वक्त पीठ या पेट या कोई और अंग छिल जाएगा। उसकी खरोंच उसे छुपाती रहूंगी। न छिपा सकी तो साफ झूठ बोल दूंगी, कह दूंगी ये भी तुम्हारे नाखूनों की मेहरबानी है। वो खुश हो जाएगा। मेरी खराश को भूलकर अपने जोश की शिद्दत और नाखूनों की तेजी पर इतराना शुरू कर देगा। उसे अपनी प्रशंसा बहुत पसंद है, उसे अपनी हर चीज बहुत पसंद है। मैं तो कभी उसके किसी ऐसे झूठ पर विश्वास न कर सकूं, न करूं। और अगर वो मकान खाली न हुआ तो? अगर उसमें से कोई बूढ़ा फौजी या नौजवान पहाड़ी या कोई माली या कोई औरत या कोई बच्चा निकलकर हक्का बक्का मेरे सामने आ खड़ा हुआ तो? तो क्या? जैसा मुंह और मौका देखूंगी वैसा ही जवाब दे दूंगी या उल्टे पांव वापस लौट आऊंगी, लुढ़कती फिसलती। वो लोग सोचेंगे कोई पगली होगी। और अगर उसे इसका पता चल गया तो? तो वो पागल हो जाएगा। तू कपड़े उतार कर इतनी दूर क्यों गई थी? क्या खूबी थी उस टूटे फूटे मकान में? अगर कोई रास्ते में ही तुझे पकड़कर दबोच लेता तो? अगर वो बूढ़ा ही बांह पकड़कर मकान के अंदर तुझे घसीट लेता तो? तुझे मेरी इज्जत का कोई ख्याल नहीं आया? तेरी तसल्ली नहीं होती मुझसे? अगर अभी भी तेरा यही हाल है तो तीन साल बाद तू क्या करेगी? मैं जब दौरे पर या दफ्तर पर जाता हूं तो तू ऐसी ही करतूत करती रहती है क्या? मुझे मालूम था कि मैं किसी निम्फो से शादी कर रहा था। अब कुछ कहेगी तू? और मैं मैं कुछ भी नहीं कहूंगी। वो हकलाना शुरू कर देगा और मैं शायद हंसना, और इसी पर हमारा तलाक हो जाएगा। लेकिन मैं क्यों उसके बारे में इस तरह के बुरे ख्याल अपने मन में आने दे रही हूं? अभी तो शादी की शुरुआत हुई है, अभी तो सारी जिंदगी बाकी है। मैं ये क्यों नहीं सोच सकती कि वो मेरी इस हरकत पर हंस देगा और कहेगा कि अगली बार मुझे भी साथ लेती जाना, क्योंकि वो इस प्रतिक्रिया के नाकाबिल है। न होता तो इस वक्त मेरे साथ न होता, न होता तो मैं यहां क्यों होती? सारी जिंदगी उसके साथ गुजारने के ख्याल का असर था या किसी और खौफ का, वो उस चट्टान से यूं लिपट गई जैसे उससे आस्था और स्थिरता बटोर रही हो और ये याचना कर रही हो कि वो फिर उसे आकाश की सैर पर ले उड़े। और उसके मन को एक मैला सा ख्याल उमेट रहा था, क्यों न कोई जंगली जड़ी बूटी उसे सूंघा दूं ताकि वो शाम तक बेहोश रहे और मैं इस चट्टान से लिपटी रहूं।
ऐसे इरादे तो पुराने उपन्यासों और नाटकों की नायिकाएं ही बांध सकती हैं, और वो भी अकारण नहीं। किसी रंजिश, कीने, अन्याय, बंदिश, बदले या बेवफाई के कारण ही इस तरह के हिंसक ख्याल उन्हें आते हैं, और वो सिर्फ सोचती ही नहीं, जो सोचती हैं कर भी दिखाती हैं। वो जब अपने मर्द को बेहोश करने की बात सोचती हैं तो उनका रुख किसी दूसरे मर्द की तरफ या उनके मर्द का किसी दूसरी औरत की तरफ हो चुका होता है। वो जब अपने मर्द को मारने पर तुल जाती हैं तो उनकी आशनाई किसी दूसरे मर्द से या उनके मर्द की किसी दूसरी औरत से हो चुकी होती है। मेरे इस मैले ख्याल का कोई ठोस आधार नहीं। हम दोनों दकियानुसाना हद तक वफादार हैं। उसकी महत्वाकांक्षाएं और मर्यादाएं शायद ही उसे किसी दूसरी औरत की तरफ बढ़ने दें, और मेरे संस्कार और सीमाएं शायद ही मुझे किसी दूसरे मर्द की तरफ झुकने दें। हम दोनों दुनिया के गुलाम हैं, और फिर मारने की मिसाल ही क्यों ले रही हूं मैं? उसे मार डालने की बात तो मेरे मन में उठी ही नहीं। आज उसे बेहोश कर देने की उठी है, कल मार डालने की भी उठ सकती है। ख्यालों का कोई ठिकाना नहीं होता, उन्हें कोई खौफ नहीं होता। उन पर बंदिशें तो बेशुमार रहती हैं, लेकिन वो बहते पानी की तरह उनमें से अपना रास्ता बना ही लेती है। उसे अगर मेरे इन उद्गारों का पता चल जाए तो वो क्या कहेगा, क्या करेगा? जिस तरह मैं उसकी प्रतिक्रियाओं की कल्पना करती हूं, क्या वो भी करता होगा? कहीं मैं ये ऊट पटांग ख्याल इसलिए तो नहीं सोच रही कि कल्पना कर सकूं कि उसे इसका पता चल जाए तो वो क्या कहेगा, क्या सोचेगा। कहीं मैं उसे चौंका देने के लिए तो ये सब नहीं सोच रही। लेकिन वो चौंकेगा तो मेरी किसी करारी बात या हरकत पर ही, मेरे ख्यालों की कल्पना वो कभी नहीं कर सकेगा। तो मैंने ऐसे कल्पनाहीन आदमी से शादी ही क्यों की, प्यार क्यों किया? शायद इसलिए कि मुझे हर तरह की कल्पना की आजादी मिल सके, मिली रहे। लेकिन सारी बात, सारी उम्र क्या कल्पना तक ही सीमित रहेगी? मैं सारी उम्र उससे अलग किसी चट्टान से ही लिपटी रहूंगी। अगर उसे ये सब बता दूं तो भी वो शायद ये कहेगा, यही कि किताबों ने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। करेगा कुछ नहीं उस वक्त तक जब तक मैं कुछ करती नहीं, क्योंकि उसे मुझ पर विश्वास है, मेरी वफादारी पर भरोसा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि उसे अपने आप पर न सिर्फ भरोसा है बल्कि गर्व भी है। तो मैं ये सब सोचकर क्यों विश्वासघात कर रही हूं, क्यों उसका गर्व तोड़ने पर तुली हुई हूं? मैं अभी किसी बात पर तुली हुई नहीं, ये सब मैं सोच नहीं रही। ये सुबह और ये समा और ये चट्टान और ये हवा, ये सब मुझसे ये सब कुछ सुचवा रहे हैं। अगर उसने ये वाक्य सुन लिया होता तो वो जरूर तैश में आ जाता। उसने उसी वक्त यहां से नीचे की तरफ कूच का हुक्म सुना दिया होता, क्योंकि ऐसे उल्टे वाक्य तो उन किताबों में भी नहीं होंगे जिन्हें कभी कभी वो ले बैठता है।
तो क्या मुझे ये शिकायत भी है कि उसे घटिया किताबें पढ़ने का शौक है? वो भी अधूरा। इस शिकायत को तो वो अपनी क्रूर हंसी के काबिल भी नहीं समझेगा। वैसे ये बात भी गलत है कि अपने मर्दों को मार डालने या बेहोश कर देने जैसे खौफनाक ख्याल आजकल की जीती जागती औरतों के दिलों में नहीं उठते। अगर ऐसा होता तो अखबारों में हर रोज औरतों की बेवफाइयों और बेरहमियों के किस्से न छपते रहते। लेकिन वो किस्से उनके ख्यालों के बारे में नहीं होते, उनकी खौफनाक हरकतों के बारे में होते हैं, क्योंकि उन औरतों के असंतोष और आक्रोश का आधार भी ठोस होता है। मर्द का अत्याचार, उसकी मां के ताने, कोई और औरत या कोई और मर्द। मेरी आज की इस हलचल का क्या कारण है? कोई ठोस कारण? हम्म, कुछ भी तो नहीं। इसलिए तो मैं सारी उम्र सोचती ही रह जाऊंगी, करूंगी कुछ नहीं। शायद वो ठीक ही कहता है, शायद वो ठीक ही कहता है, शायद मेरा दिमाग किताबों ने ही खराब कर रखा है, बढ़िया किताबों ने। वो चट्टान से लिपटी सहसा कांप उठी, जैसे किसी ने उसकी पीठ पर एक ठंडी सी चाबुक चला दी हो। अखबारों में पढ़े औरतों की बेवफाइयों और बेरहमियों के किस्सों की अधूरी धुंधली तस्वीरें उसकी याद पर कौंध गईं। और फिर फिर उन किताबों में पढ़े कमोबेश वैसे ही किस्सों की कुछ पूरी और अमिट तस्वीरें भी, जिनसे उसका प्रैक्टिकल पति अपरिचित था, क्योंकि वो सिर्फ अपना मन बहलाने के लिए ही उनको पढ़ता था, और वो भी कभी कभी जब उसको कोई काम न हो या और कोई तफरीह सूझ न रही हो, और उसका मन हल्की फुल्की किताबों से ही बहलता है, जिन्हें मैं घटिया मानती हूं, जिन्हें वो खुद घटिया मान लेने के लिए तैयार है। इसलिए उसका शेल्फ भी अलग है और मेरा अलग। उसकी रुचि मेरी रुचि से हमेशा अलग रहेगी, इसलिए वो वहां है और मैं यहां। लेकिन इस अंतर का पता तो मुझे शादी से पहले भी था। पते की बात नहीं, पता तो शायद मुझे उसकी हर खासियत का था, सिवाय सेक्स के, और उसमें वो माहिर नजर आता है मुझे। मैं जरूर उसकी नजर में इस मामले में अनाड़ी हूं और वो मुझे सिखा रहा है। यहां आने का एक मकसद तो ये भी था, वो मकसद तो पूरा हो ही रहा है। कल की रात इस बात का सबूत है, और उसकी बेहोशी। लेकिन जब मेरा अनाड़ीपन दूर हो जाएगा तो क्या होगा? वो करवट बदल कर पीठ के बल लेट गई। पेट और वक्ष और जांघों पर चट्टानों ने चित्रकारी सी कर दी थी, जिसे उसने अपनी उंगलियों की पोरों से यूं बुहारना शुरू कर दिया जैसे कोई खूबसूरत जवान अंधी लड़की पहली बार ब्रेल पढ़ रही हो। उसकी आंखें बंद हो गईं, पलकों में कंपकंपी सी लहराने लगी, चेहरा चुंधियाए हुए फूल सा हो गया। उसे अपने बदन की भाषा बहुत पसंद आ रही थी। महसूस हो रहा था जैसे वो उस अनाड़ी को नया सबक देने या उससे कोई नया सबक लेने जा रही हो, कोई ऐसा सबक जो कैबिन के अंदर बेहोश पड़े उस्ताद ने भी अब तक उसे नहीं सिखाया था।
अचानक उसके मन में उस उस्ताद की महारत पर एक मध्यम सा संदेह सुलग उठा और उसकी उंगलियां सहम गईं। ये क्या हो रहा है मुझे आज? मुझे अभी उठकर अंदर चले जाना चाहिए, कपड़े पहन लेने चाहिए, झंझोड़ कर उसे जगा देना चाहिए और चाय के लिए पानी रख देना चाहिए, कोई किताब पढ़ने बैठ जाना चाहिए या किसी को एक लंबी बेझिझक चिट्ठी लिखने। चिट्ठी के ख्याल के साथ ही ये ख्याल उस पर झपट पड़ा कि उसने अभी तक किसी को एक लंबी बेझिझक चिट्ठी नहीं लिखी, अपने पति को भी नहीं। उसे लिखने का तो अभी अवसर ही नहीं आया। आ भी गया होता तो उसने उसे कोई खास बात न लिखी होती, बल्कि उसे लिखना तो और भी मुश्किल होता, बल्कि नामुमकिन होता। उसे तो वो कभी भी खुलकर कुछ नहीं लिख सकेगी। उसकी अवहेलना का अंदेशा हमेशा उसे हर शब्द पर रोक लिया करेगा, उसके हर वाक्य को कोरा और रसहीन बना देगा, उसके हर उबाल को बिठा दिया करेगा। उससे तो न कभी आमने सामने कोई खास बात हो पाएगी, न ही चिट्ठियों में। शादी के पहले भी उससे तो ठोस कारोबारी बातें ही होती रहीं। कहाँ रहेंगे, कहाँ जाएंगे, कैसी शादी करेंगे, किस किस को बुलाएंगे, कैसे कार्ड छपवाएंगे, क्या क्या खरीदेंगे, क्या खाएंगे। जब से यहाँ आए हैं तब से भी तो यही सब कुछ हो रहा है। जागते ही वो अपनी नौकरी की कोई नई या पुरानी उलझन ले बैठेगा, अपनी अगली तरक्की की संभावना को तोलने बैठ जाएगा, अपने बॉस को पार्टी पर बुलाने की बात शुरू कर देगा। उसका मुंह एक छोटी सी मुट्ठी में बंध गया। न शादी के पहले किसी से खुलकर कोई बात हुई, न शादी के बाद। कोई ऐसी सहेली तक नहीं जिसे आज के बारे में भरपूर चिट्ठी लिख सकूं। अभी तक नहीं बनी तो अब क्या बनेगी? अब तो उसके दोस्तों और उसकी बीवियों के दायरे में ही उसे बंद रहना पड़ेगा। उसके दोस्त भी तो उसी कैसे हैं, उसी कैसे होंगे? उसके दोस्तों की बीवियों से मेरी दोस्ती नहीं हो सकती, नहीं हो सकेगी। आम बीवियां अपने खाविंदों की पूंछ बराबर ही होती है। मैं भी एक आम बीवी बनकर उसके पीछे पीछे चला करूंगी, उसकी हाँ में हाँ मिलाऊंगी, उसके मजाकों पर ही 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 किया करूंगी। वो उठकर उस चट्टान पर खड़ी हो गई, मानो किसी छलांग के लिए। लेकिन छलांग लगाने के बजाय उसने एक अंगड़ाई ली और महसूस किया, मानो उसने उस सुबह की अपनी पहली अंगड़ाई की नकल सी उतार दी हो। उसकी बाहों की कमान टूट ही रही थी कि उसकी नजर चट्टान से दो चार कदमों की दूरी पर कुंडली मारे एक सांप पर टिक गई। एक क्षण के लिए उसकी सांस उसके गले में और उसके बाजू हवा में रुके रहे। फिर वो धीरे धीरे चट्टान पर ढेर हो गई, मानो उस काले नीले सांप ने उसे दूर से ही डस लिया हो।
उसका जिस्म एक जहरीले नशे में चूर हो गया। सांप का छोटा सा सर लहरा रहा था। उसकी पतली सी जबान किसी सुर्ख किरण की तरह तड़प रही थी। उसने सांप की कुंडली को खोलकर उसकी लंबाई का अंदाज़ा लगाया। उसके रंग को निखार कर उसकी भयानक खूबसूरती को आँख भर के सराहा और अनायास फैसला सा कर लिया कि वो सांप जहरीला नहीं था, कि वो उससे डर कर दौड़ने के बजाय वहीं बैठी रही और बैठे बैठे उसे तब तक एक टक देखती और दुलारती रहेगी जब तक वो या तो यहाँ से फिसल कर कहीं गायब न हो जाए या रेंगता हुआ उसके पास न आ जाए। उसे अपने इस खतरनाक फैसले पर हैरान होने का अवसर ही नहीं मिला, क्योंकि उसने देखा कि सांप बल खाता हुआ उसकी तरफ़ बढ़ रहा है। बहुत धीमी रफ्तार से मानो उसे भाग जाने का मौका दे रहा है। बहुत खूबसूरत लहराव के साथ अपनी सुर्ख ज़ुबान को किसी बारीक झंडे की तरह फहराता हुआ, मानो उसके फैसले की सराहना कर रहा हो। उसे अपने खतरनाक फैसले को बदलने का मौका ही नहीं मिला, क्योंकि चट्टान पर चढ़ते ही सांप एक स्वर लहरी की तरह उसकी तरफ़ लपका और उसके गले का हार बन गया। उसके जिस्म में कोई झुरझुरी नहीं हुई, उसके मुँह से कोई चीख नहीं निकली। उसके शरीर में फिर सुबह का सा निखार आ गया। उसकी आँखें सांप के झूलते हुए सिर पर झुककर उसके साथ झूमने लगीं। उसकी उंगलियाँ सांप की काली नीली लंबाई की बलाएँ सी लेने लगीं। उसकी ज़ुबान सांप की ज़ुबान की ही तरह तड़पने और लहराने लगी। उसका मन आकाश की तरह साफ़ और खाली हो गया। न जाने कितनी देर बाद जब वो केबिन में दाखिल हुई तो उसका पति उसी तरह उसी तरह बिस्तर पर बेहोश पड़ा था। मैं उसे सांप के बारे में नहीं बताऊँगी। अगर उसे होश न आया तो किसी और को भी सांप के बारे में बिल्कुल नहीं बताऊँगी। अगर इसे होश आ गया तो किसी ऐसे व्यक्ति की प्रतीक्षा करूँगी जिसे उस सांप के बारे में बता सकूँ। निसंकोच और निर्मम होकर। इस फैसले के साथ वो अपने पति से पतली सी दूरी पर लेट गई, जैसे उसी क्षण से उसकी प्रतीक्षा शुरू हो गई हो।